अस्सलाम वालेकुम जी welcome back. आप लोग देख रहे हैं Rising Pakistan और इस वक्त Rising Pakistan में मेरे फेवरेट सेगमेंट का टाइम है। बताओ जो कि है जी बिल्कुल हमारा Social Media का सेगमेंट जो कि हमारा नहीं है बेसिकली वो इन लोगों का सेगमेंट है।
जो कि है? एब्सोल्युटली वैसे तो हमारे पूरे शो के एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर्स आप हैं, लेकिन ये ख़ास तौर पे जो सेगमेंट है आप ही डिज़ाइन करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आप जाने, आम ना जाने, हम तो दो बस ऐसे असिस्टेंट से लोग हैं।
बस वो बीच के लोग हैं।
एग्जैक्टली एक्चुअली आखिरी एंड पे आके हम आपके सामने पेश कर देते हैं जो आप कहते हैं।
बिल्कुल।
जी क्या कहानी है आज?
जी सबसे पहले चलते हैं तस्वीरों की तरफ और सबसे पहले जी हमें तस्वीरें भेजी हैं इमरान अब्बास ने शाहकोट डिस्ट्रिक्ट नानकाना साहिब से।
हम्म हम्म।
इन्होंने हमें दो तस्वीरें भेजी हैं, देखते हैं क्या भेजा है।
लो जी, ननकाना साहब की एंट्री हो गई है। इमरान अब्बास ने ब्यूटीफुल पिक्चर भाई, वाह वाह, कॉम्पोजिशन बहुत अच्छी है। और ये ऐसे लग रहा है कि इमरान ने अपने हाथ से सूरज को ऐसे हवा में छोड़ दिया है कि जाओ आज से तुम आज़ाद हो, ज़िंदगी गुजारो अच्छी सी।
बिल्कुल बिल्कुल ये हाँ जी।
और ये भी बहुत प्यारे से दो बेबीज़ हैं, इनके नाम भी आपने हमें नहीं बताए हैं ना जी? तो इमरान इनके नाम आपने बताने।
अच्छा वो बच्चा शक्ल से ही शरारती लग रहा है, पता है वो जिस तरह देख रहा था। <laughs> अच्छा जी उसके बाद हमें दानी कौड़ा ने मैसेज भेजा है, इनका नाम बहुत प्यारा है वैसे, मंडी बहाउद्दीन मलकवाल से।
हम्म
इन्होंने हमें क्या भेजा है देखते हैं।
लो जी, दानी ने मंडी बहाउद्दीन से हमें आम भेजे हैं।
आम आ गए,
वेरी गुड वेरी गुड। लेकिन ये अभी ज़रा कच्चे थे तो उन्होंने आम नहीं है।
कच्चे हैं, इनका अचार बना लेते हैं।
अच्छा कहते हैं जी आम नहीं है, बताओ ये क्या है?
हाँ जी अम्बियाँ उन्होंने कहा होगा यकीनन।
हाँ वो देखो ना, ये यही तो फ़ायदा होता है, यही तो फ़ायदा है कि अगर प्रोड्यूसर जो है, जो पैनल पे बैठा हुआ है, वो ये बात इस तरह से करे कि मेरे कम अज़ कम कामों की तक आवाज़ जानी चाहिए, तो फिर वो आवाज़ इधर से निकल के इधर भी पहुंच जाती है।
<laughs> जी। देखा, फातिमा तक भी पहुंच गई।
जी अंबिया बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत। ये तो अचार डालने वाला कुछ मूड बन रहा है, लेकिन ये अंबिया जब आम बन जाएंगे ना दानी, तब भी इनकी तस्वीर खींच के हमें ज़रूर भेजना।
बिल्कुल।
वेरी नाइस, ब्यूटीफुल, ज़बरदस्त। ओ सूरजमुखी के फूल भी आ गए हैं।
हम्म मुझे सनफ्लावर्स बहुत पसंद है। हम्म अच्छा जी उसके बाद हमें फौजिया सलीम ने तस्वीरें भेजी हैं कमर मशानी से, देखते हैं वो हमें क्या भेज रही।
वेरी नाइस, वेरी नाइस। हम्म लो जी, फौजिया ने ओहो कितने प्यारे प्यारे दो फूल हमें भेजे हैं।
ओ क्यूट क्यूट बेबी,
Beautiful, very nice, very nice. अब ये बताओ इसकी आंखें कितनी शरारती हैं।
ये तो वो ये और ये कुछ कर रहा है, ये शरारत कर भी रहा है, कुछ बहन के साथ कुछ मस्ती हो रही है।
<laughs> कुछ शरारत चल रही है भाई, है ना जी?
जी
वेरी नाइस, ब्यूटीफुल। गंदम का खेत और पीछे छोटी सी प्यारी सी एक मस्जिद है।
जी
वेरी नाइस पिक्चर।
अच्छा जी उसके बाद हमें अहमद ने तस्वीरें भेजी हैं एबटाबाद से।
लो जी अहमद की एंट्री हो गई है। अरे वाह, ब्यूटीफुल फ्लावर्स, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद।
फूल आ गए, फूल।
एबटाबाद के फूलों से हमारा Rising Pakistan का गार्डन सज गया।
हम्म।
ये भी बहुत अच्छे भी, वेरी नाइस।
जी, उसके बाद हमें अब्दुल्ला ने तस्वीरें भेजी हैं इस्लामाबाद से।
लो जी इस्लामाबाद वालों की एंट्री भी हो गई है Rising Pakistan में, और इनका नाम है अब्दुल्ला।
अब्दुल्ला।
ओके,
ये इन्होंने हमें आ, कान की <laughs> सारी जो है ना एनाटॉमी भेज दी है।
एनाटमी बताई है कि इंसान सुनता कैसे है और कहाँ से आवाज़ किधर जाती है।
जी।
मतलब ये बायोलॉजी, बात सुने, बायोलॉजी के जो आपका असाइनमेंट थी वो आपने इधर भेज दी है, इसकी तो खैर है, लेकिन जो इधर भेजनी थी वो बायोलॉजी के टीचर को ना भेज दी हो।
और क्यों सुनता है? <laughs> जी, ये ना हो।
<laughs> अच्छा जी, मिट्ठू मियाँ भी आए हुए,
साथ ही उन्होंने एक हमें प्यारे से मिट्ठू भी भेज दिए।
मिट्ठू मियाँ भी आए हुए, वेरी नाइस,
आप देखें, अब्दुल्ला ने हमें दो कितनी, तीनों तस्वीरें कितनी डिफरेंट भेजी हैं।
ओ ब्यूटीफुल। वो देखो जी, मारियो साहब की डायनासोर भी आ गया है।
और डायनासोर आ गया ना, ओहो डायनासोर के क्लॉज कुछ ज़्यादा बड़े हैं।
<laughs> Abdullah, thank you very much for your drawings.
<laughs> जी अच्छा, अब तस्वीरों का सिलसिला हुआ ख़त्म और अब हम चलते हैं मैसेजेस की तरफ।
हम्म हम्म
मदीहा ने हमें एबटाबाद के गांव भुराज से तस्वीर भेजी और वो कहती हैं, फातिमा आपी तौसीक भाई अदाब, क्या हाल है?
तस्वीर नहीं भेजी, पैगाम भेजा।
पैगाम भेजा है। जी बिल्कुल बिल्कुल, सॉरी सॉरी सॉरी। मैं एक गांव में रहती हूँ, यहाँ सिर्फ पीटीवी चलता है और Rising Pakistan को रोज़ाना देखती हूँ। बहुत कुछ इस प्रोग्राम से सीखा है। सुबह को अगर मिस हो जाए तो शाम चार बजे लाजमी देखती हूँ। कितनी अच्छी बच्ची है ये, राइट?
बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच।
<laughs>
ये जो आपने एलिमेंट ऐड किया ना कि बहुत कुछ सीखा है, तो आई होप कि अच्छी चीज़ों की तरफ आपकी निशानदेही है।
जी। हम्म।
कहीं तौसीक अंकल से कोई मतलब कुछ भी सीख सकते हैं ना, आपको पता मैं तो ऐसी बातें बहुत सारी कर रहा होता हूँ, तो बेटे अच्छी अच्छी बातें सीखनी है तौसीक अंकल से।
नहीं नहीं, अच्छी चीज़ें सीखी होंगी, अच्छी <laughs> अच्छी चीज़ें सीखी होंगी तभी उनके पेरेंट्स उनको आज भी देखने दे रहे हैं। <laughs> अच्छा जी, उसके बाद हमें नीदरलैंड से मैसेज आया है और हलीमा ने हमें मैसेज किया है। वो कहती हैं, तौसीक सर, मैं आपका प्रोग्राम रोज़ाना की बुनियाद पर देखती हूँ।
जी बिल्कुल, नेदरलैंड से आपने हमें याद किया है और पीटीवी ग्लोबल के ऊपर या ऑनलाइन भी हमारा शो बैरून मुल्क पाकिस्तानी में बहुत ज़्यादा मकबूल है, यूरोप के अंदर ख़ास तौर पे। लेकिन नेदरलैंड्स यानी हॉलैंड में आप किस इलाके में रहती हैं और वहाँ क्यों हैं, कोई जॉब कर रही हैं, पढ़ रही हैं या फैमिली के साथ हैं, तो हमें थोड़ी सी तफसील भी भेजें। प्रोग्राम की आपने तारीफ़ की, बहुत बहुत शुक्रिया। बल्कि यहाँ पे हम इनकरेज करेंगे अपने तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, वो दुनिया के किसी भी कोने में, चाहे वो सऊदी अरब है, ऑस्ट्रेलिया है, गल्फ़ में कहीं देख रहे हैं, इंडिया में हमारा बहुत ज़्यादा शो देखा जाता है, हमारे सोशल्स के ऊपर बहुत अच्छा फीडबैक आता है कि हमें अच्छी अच्छी उर्दू सुनने का जब दिल करता है तो हम पाकिस्तान टेलीविज़न के ड्रामे देखते हैं, प्रोग्राम्स देखते हैं और Rising Pakistan देखते हैं। तो आपने हमें हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे, हमारे सोशल्स पे, हमारे हमारे इंस्टाग्राम पे ज़रूर बताना है कि आपका नाम क्या है और आप दुनिया के किस कोने में, किस मुल्क में, किस शहर में हमारा प्रोग्राम देखते हैं।
हम्म।
हमें भी ज़रा थोड़ी डाइवर्सिटी पता लगे कि Rising Pakistan कहाँ कहाँ देखा जाता
बिल्कुल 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 बिल्कुल। अच्छा जी, अब आगे हमें जो मैसेज भेजा है वो कमर मशानी से शानजा ने मैसेज किया और वो कहती है गुड मॉर्निंग तौसीक भाई, पिछले प्रोग्राम में पैगाम भेजा था तो आपने कहा था कि ज़रा अपने बारे में मज़ीद बतलाइएगा, आप क्या करती हैं, क्या पस, क्या पसंद क्या नापसंद है।
हम्म।
तो मैं क्लास दस की स्टूडेंट हूँ, आजकल अभी पेपर्स दिए हैं और अगली क्लास शुरू भी हो गई है।
हम्म। हम्म।
मैंने अपनी दोस्तों को स्कूल जाकर बताया कि मेरा पैगाम प्रोग्राम में शामिल हुआ, मैं बहुत खुश हुई। मेरी दोस्तों ने मुझसे फरमाइश की है कि आप बाबर आज़म, शुएब मलिक को प्रोग्राम में मदऊ करें, हम सब क्रिकेट के दीवाने हैं।
शानसा thank you very much. आपका भी और आपकी सहेलियों का भी, आपके दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जी बिल्कुल, Babar Azam, Shoaib Malik, Shaheen Afridi and so on and so on and so on. हम भी अपने क्रिकेट के सुपरस्टार्स के बहुत फ़ैन हैं। बिल्कुल, और आने वाले वर्ल्ड कप में तो हमारी बहुत सी नेक तमन्नाएं और दुआएं भी अपनी टीम के साथ हैं और आपकी फरमाइश नोटेड है। जब जब भी मौका मिलता है हम चाहे म्यूज़िक इंडस्ट्री, चाहे शोबिज़, चाहे स्पोर्ट्स की दुनिया के स्टार्स हों, उनको हम Rising Pakistan में बुलवाते रहते हैं।
बिल्कुल जी। उसके बाद हमें फ़रा अलवी ने पाक पतन से मैसेज किया और वो कहती हैं तौसीक अंकल, आपकी मिलियन डॉलर एडवाइस ना सिर्फ मैं बल्कि अम्मी अब्बू और सब लोग बहुत गौर से सुनते हैं और उन पर अमल भी करते हैं।
हाँ हाँ, वेरी गुड, बिल्कुल।
मैंने भी अपने गांव के बच्चों को देखा कि वो इतने बेपरवाह हो गए हैं कि उनकी ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं रहा, तो मैंने उनको इकट्ठा किया और उन बच्चों को कहानियाँ और ड्राइंग करने का के लिए उकसाया। अब माशाअल्लाह अखबार आने का मुझसे ज़्यादा उन बच्चों को इंतज़ार होता है। मेरे अब्बू मेरे इस इकदाम से बहुत खुश हैं।
Very good Farah, I am so happy. देखिए, मैं अक्सर कहता हूँ फातिमा के हमें इस माशरे के फ़र्द की हैसियत से ये नहीं सोचना चाहिए कि मैं क्या करूं दुनिया में, कुछ बहुत बड़ा सा काम कर दूं। बिल्कुल ज़रूर बड़ा सा काम करें और बड़ा सा काम करने का का सोचना भी चाहिए, ड्रीम करना चाहिए, ख्वाब देखने चाहिए, लेकिन अगर आपकी अपनी जो छोटी सी दुनिया है उसमें आप कुछ बड़ा सा काम करें तो उसका ज़्यादा इम्पैक्ट है। तो बड़ी दुनिया ढूंढने में तो बहुत वक्त निकल जाता है। आप किस कोट में रहती हैं, रहते हैं, गांव में रहते हैं, शहर में, स्कूल में, अपने मोहल्ले में, अपनी गली के अंदर, छोटी सी दुनिया ढूंढ के भी काम बड़ा सा होना चाहिए। उसका इम्पैक्ट अगर एक ज़िंदगी भी बदले तो वो बहुत बड़ा काम है। बिल्कुल इसी हवाले से डॉक्टर क्रिस भी हमें हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे भी हम इस हवाले से बात करेंगे कि उन्होंने भी आ, पाकिस्तान आकर किस तरह से बहुत सी लाइव्स को इम्पैक्ट किया, बहुत सी ज़िंदगियां बदली। और इस वक्त डॉक्टर क्रिस शमुत्सर की जो लाइफ है वो पूरी दुनिया में एक मिसाल उसकी है। वो रावलपिंडी में रहती हैं और अभी कुछ देर में हमें Rising Pakistan के सेट्स पे ज्वाइन करेंगे।
बिल्कुल जी। उसके बाद हमें नायला सुल्ताना ने लकी मरवत से मैसेज किया और वो कहती हैं आज तौसीक भाई और उस उनके साथी ने जो मशवरा मांगा है अपना जहन और कंप्यूटर का जहन इस्तेमाल करने के बारे में, तो मेरा <laughs> मशवरा ये है कि अपना जहन इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि अपना जहन जितना ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे वो उतना ही ज़्यादा काम करेगा और साथ साथ उसकी स्पीड भी तेज़ होती होती जाएगी।
हम्म हम्म
अगर मुसलसल कंप्यूटर का जहन इस्तेमाल करेंगे तो अपना जहन काम करना छोड़ देगा। दोनों में बैलेंस होना चाहिए।
हाँ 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 भाई मैं कहता हूँ एमबीए का जो सेगमेंट है उसको इतना अच्छा समअप किया है आयशा, क्या नाम है जी?
खूबसूरत बात। <laughs> जी बिल्कुल, नाइला सुल्ताना ने।
नायला सुल्ताना ने इतना अच्छा समअप किया है एमबीए के सेगमेंट को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और चैट जीपीटी पे आज जो हमने बात की Rising Pakistan में, brilliant Naila, thank you very much.
बिल्कुल। अच्छा जी, उसके बाद महनूर हमें मंडी बहाउद्दीन से मैसेज करती हैं और वो कहती हैं, अब ज़रा गौर से सुनना, ठीक है।
हम्म
आदाब आदाब, क्या हाल है? फिट है, एनर्जेटिक है? <laughs> ये बिल्कुल आपका स्टाइल था। <laughs> उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं, मेरी अम्मी और दादी आपका शो रिपीट में ज़रूर देखती हैं। मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मैम रुबाब का सेगमेंट दोबारा से शुरू करें, क्योंकि मैं ख़ुद भी आर्ट और क्राफ्ट करती हूँ और आप बाबर आज़म को अपने शो में बुलाएं भी।
हम्म
मैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ ना।
भाई बाबर आजम की फरमाइश बहुत ज़्यादा आ रही है भाई, प्रोडक्शन टीम आप कुछ करना ही पड़ेगा एक्चुअली।
<laughs> जी, कुछ करना पड़ेगा। <laughs>
और रुबाब तो बिल्कुल आप सही कह रही है, रुबाब असल में अपनी कुछ ज़ाती मसरूफियात, अपने प्रोफेशनल असाइनमेंट्स में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ हैं आजकल, इसलिए उन्होंने Rising Pakistan से कुछ अरसे के लिए छुट्टी ली हुई है।
जी
लेकिन you are absolutely right, रुबाब का सेगमेंट बहुत ही मज़ेदार होता था और हम कोशिश कर रहे हैं कि वो जल्द दोबारा से रिज्यूम हो सके।
बिल्कुल जी। उसके बाद हमें हुमैरा बलोच ने क्वेटा से मैसेज किया और वो कहती हैं कि मैंने बहुत बार पैगाम भेजा है, तस्वीरें भेजी हैं, लेकिन शामिल नहीं हुई प्रोग्राम में। शायद क्वेटा वाले इतने अहम नहीं हैं। ओहो, ये तो खफा ही हो गई। खैर, आपने सोफ़ा कलर बताया ब, बताने को कहा था, तो मैं सजेस्ट अब कर ही देती हूँ, ब्लू और वाइट आप कर लें, क्योंकि इसका कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगेगा।
ओके,
गर्मियों में ये दोनों कलर बहुत कूल लगते हैं।
बिल्कुल ठीक है,
<laughs>
एब्सोल्युटली हमारा थैंक यू वेरी मच, आपने प्रोग्राम में शमूलियत इख्तियार की। और ये देख लीजिए, अब तो आपका गिला, मतलब आपको अब अपने अल्फाज वापस लेने पड़ेंगे हुमैरा, क्योंकि आपका आपका न सिर्फ हमने पैगाम शामिल किया है बल्कि आपकी आपकी जो सजेशन है उसको भी शामिल किया है।
जी बिल्कुल
और जनाब क्वेटा हमारा वो प्यारा सा शहर है कि जहाँ जाके मुझे तो बहुत सुकून मिलता है।
बिल्कुल।
एग्जैक्टली, और वहाँ पे जो उसके जो पहाड़ हैं, और ख़ास तौर पे अगर कभी आप क्वेटा से कराची बाय रोड जाएं या क्वेटा से लाहौर, यानी क्वेटा से निकलकर आप पंजाब में एंटर हों, तो वो जो ड्राइव है फातिमा, एग्जैक्टली वो जो पहाड़ है वो कुदरत का ऐसा करिश्मा है कि आपके जो इंटीरियर ऑफ बलोचिस्तान के अंदर जो ड्राइव, फिर आपको एक और बलोचिस्तान की मज़ेदार बत, बात बताऊं कि अगर आप ट्रेन में बलोचिस्तान का सफ़र करें, वो इतना पुरलुत्फ़ एक एक्सपीरियंस है कि जो ट्रेन जाती है और उसके अंदर उसमें जो आप नज़ारे देखते हैं।
हम्म, वो बहुत अच्छी ड्राइव है जी, मज़ा आ जाता है। हम्म, ठीक, अच्छा,
सो हमारा बिल्कुल, और आप अपने इलाके के बारे में बताएं, कुछ उसकी तस्वीर भी खींच कर भेजें। और येलो सोफ़ा जो है, हमने पूछा था कि इसका कलर क्या होना चाहिए, तो हमारा ने कहा है blue and वाइट।
blue and white का कॉम्बिनेशन।
आप भी मशवरा दे सकते हैं।
बस जी।
बिल्कुल बस जी ख़त्म हो गए आज की मैसेज।
अच्छा तो ओके जी।
जी।
इसके साथ ही आज का खबरनामा इख्तिताम पजीर हुआ।
ख़त्म हो गया।
हम चल के हम चलेंगे कराची, जहाँ पे शाहरुख नदीम है और दो बहुत ही ज़बरदस्त किताबें, जिसमें से जो पहली वाली किताब है वो मैंने ख़ुद पढ़ रखी है and I was so happy जब शाहरुख ने उसको फीचर करने का सोचा। ये वाकई बहुत ज़बरदस्त किताब है, ट्रांसफॉर्म कर देगी आपको। सो ये दोनों किताब, दूसरी किताब जो है वो तारड़ साहब की है। तो ओवर टू शाहरुख, शाहरुख से मिलके वापस आएँ तो फिर डॉक्टर साहिबा से आपको मिलवाते हैं और पाकिस्तान में लिप्रसी और ट्यूबरक्लोसिस के इलाज और स्टिग्मा के हवाले से एक इंटरेस्टिंग एपिसोड है जो हम फीचर करने जा रहे हैं। रहिए मेरे और फातिमा के साथ, यह है Rising Pakistan. चलते हैं कराची।
सोसाइटी की बुनियाद रखते हैं उसके इंटेलेक्चुअल्स, राइटर्स, आर्टिस्ट, साइंटिस्ट और फिलोसोफर्स। ये वो लोग होते हैं जो किसी भी मुआशरे को आइडिया देते हैं, एक सोच देते हैं। अगर आप इंसानी तारीख पर नजर दौड़ाएं तो बीसवीं सदी एक ऐसी सदी है जिसमें सबसे ज्यादा प्रोग्रेस हुई है। इसमें दुनिया के ग्रेटेस्ट माइंड्स ने अपने इल्म से, अपनी हिकमत से, अपनी दानिश से, अपनी विजडम से और एक्सपीरियंस से पूरी दुनिया को बदल के रख दिया है। और अगर आप इन इंटेलेक्चुअल्स के बारे में जानना चाहते हैं तो ये किताब द मॉडर्न माइंड आप लोगों ने जरूर पढ़नी है। आइंस्टाइन ने किस तरीके से अपने mathematical formula E is equal to M C square से दुनिया को हिला के रख दिया था। हबल ने किस तरीके से एक्सपैंडिंग यूनिवर्स का कॉन्सेप्ट प्रोड्यूस किया। बर्ट्रेंड रसल ने कैसे अक्लो दानिश के दरवाजे खोले। स्टीफन हॉकिंग ने कैसे ब्लैक होल्स के ऊपर पाथ ब्रेकिंग रिसर्च की। ये सब आपको इस किताब मॉडर्न माइंड में मिल जाएगा। देखें दोस्तों, हिस्ट्री यानी तारीख के बारे में एक बात बहुत मशहूर है। वो कहते हैं कि people who do not learn from the mistakes of history are forced to repeat them. जो लोग तारीख की गलतियों से नहीं सीखते उनके ऊपर लाजमी हो जाता है कि वो उन गलतियों को दोहराएं। ये जो किताब है द मॉडर्न माइंड, ये आपको बताएगी कि तारीख के अंदर इंटेलेक्चुअल माइंड्स की कितनी ज्यादा अहमियत है, किस तरीके से उन्होंने उस वक्त अपने मुआशरे को बदला, नई नई इजादात की, नए नए आइडियाज दिए और सिविलाइजेशन को एक नया रुख दिया। एक और बात आप लोगों ने याद रखनी है कि जब तक हम लोग दुनिया के साथ हाथ से हाथ मिला के नहीं चलेंगे, हम कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर पाएंगे। लिहाजा if you don't want to miss the journey of intellect, तो पीटर वॉटसन की ये किताब द मॉडर्न माइंड आप लोगों ने जरूर पढ़नी है। जिनने लाहौर नहीं वेख्या ओ जमिया ही नहीं। ये एक ऐसी लाइन है जिससे हर पाकिस्तानी वाकिफ है। लाहौर है ही ऐसा कमाल का तारीखी शहर। वैसे तो लाहौर शहर के बारे में आपको बहुत सी किताबें मिल जाएंगी, लेकिन मुस्तंसर हुसैन तारड़ की किताब लाहौर आवारगी एक मुनफरिद किताब है।
इसमें उन्होंने लाहौर शहर से जो उनकी उनसियत है, जो उनकी वाकफियत है, जो उनकी मोहब्बत है, उसका दिल खोल के जिक्र किया है। जब आप ये किताब पढ़ते हैं तो आपको महसूस होता है कि ये एक आशिक की दास्तान है जो लाहौर शहर को अपना महबूब समझता है। वो लाहौर शहर के इश्क में इतना महव हो गया है कि उसकी गली गली से उसको प्यार है। मुस्तंसर हुसैन तारड़ साहब की तहरीर में खासियत यह है कि जब आप उनको पढ़ रहे होते हैं तो ऐसा लगता है आप उसी जगह पर मौजूद हैं। You can actually feel the place. ये जो किताब है लाहौर आवारगी, जब आप इसको पढ़ेंगे तो आप तारड़ साहब की नज़रों से लाहौर की वो खूबसूरती देख पाएंगे जो शायद आपने इससे पहले ना देखी हो। लिहाजा अगर आप लाहौर के बारे में मजीद जानना चाहते हैं तो लाहौर आवारगी आप लोगों ने ज़रूर पढ़नी है।